गोसाइं गाउं में नवरात्री के बाद महाप्रशाद का हुआ आयोजन नोगचियान मंडल के गोपालपूर प्रखन छित के गोसाइं गाउं में नवरात्री के पस्चाद एकादसी तिती को ग्रामिनों के द्वारा महाप्रशाद खिजडी का आयोजन किया गया ग्रामिनों द्वारा मसालेदार खिचडी बना कर शरप्रथम भोग लगाया गया इसके बाद सभी लोग एक अस्थान पर एकत्रित होकर महाप्रशाद ग्रहन किया मौके पर उपस्तित सतिस्द जाने बतायक उनके गाउ में यह लगबग पांच वर्सों से आयुजित किया जाता है प्रतेक वर्ष नवरातरी के पस्चाद एकादसी तिथी को महाप्रशाद का भोग लगता है जहां सभी लोग एक जूट होकर बैटकर प्रशाद पराप्त करते हैं वही मौके पर उपस्तित सिक्चक अमर्णात जाने बतायक उनके गाउ में आपसी भाई चारा आपसी स्वाहादर का परिचे देते वे कारिक्रम कायोजन किया जाता है जिसमें सभी लोग सामिल होते हैं वही मौके पर उपस्तित सिक्षक किसी मिस्रा निबदैक उनके गाउं में पांच वर्सों से या प्रतिक वर्षायुजित होता है जिसमें सैकडो ग्रामीन उपस्तित होते हैं महिलाओं को उनके घर पर महाप्रशाद भेज दिया जाता है मौके पर सैकड़ो ग्रामीन महा प्रशाद में सामिल होकर प्रशाद प्राप्ट कर रहे थे मैं नम सती संद्र जा है और हम लोग दुर्गापुजा के सुब अपसर पर ए खिचरी का आयोजन किये हैं इसमें आपसी चोहादर के लिए कि एक जूट रहे हैं सभी जुबक मैं अमर्णाद ज्जा गुसाइगाउं से यह जो महा प्रशाद का आयोजन हुआ है यह प्रति एक वर्ष हम लोग चाहते हैं कि दसारा के बाद और करते भी हैं सभी युवाब बैटके एक साथ निरने लेते हैं कि साम को जब सनिवार आता है दुर्गापुजा की ठीक बात तो सनिवार के दिन इसका आयोजन होता है और पूरे गाउं को खास करके जितने भी परचित लोग होते हैं सब को आमनतन करते हैं कि आप आये प्रशाद लीजे और जो लोग आते हैं सभी बैठते हैं सभी मिल के इसमें कहीं कोई उम्र का वंदर नहीं होता बच्चे हो या बड़े हो या हमसे बहुत बड़े जो बजुर्ग हैं वो भी आते हैं और बहुत ही प्रेम से सब मिल के बनाते हैं अपने से और सब प्रशाद लेते हैं और सब एक जुट होके अपने गाउं के साथ-साथ पूरे संस्कृति के विकास की एक संकल भी लेते हैं, हमारी हम लोगों की एक जुटता का उधारन है कि सभी एक साथ मिलकर बैट के खाते भी हैं, और खिलाते जो नहीं आते हैं, उनको हम लोग घर-घर जाके प्रसाथ देत मैं केसी मिस्रा गुसाएंगा उसे, और आज जो यह प्रोग्राम हो रहा है, यह दुरगा-पूजा के उपलक्ष पर खिचरी का प्रोग्राम हो रहा है, और इसमें मातर एक ही संदेश हम लोग जो है देना चाह रहे हैं, कि आपसी प्रेम और सोहा, और इसमें हम लोग पू जाकर के परसाद पहुंचा आज़ता है, इसमें एक अद्भूत आनंद का अनभव होता है, और हम लोग बहुत प्रेम और भाईचारे से मिल करके इसको बनाते हैं, कितने दिन से चल रहा है यह हम लोग जो है लगवक पंस साल से अभी कर रहे हैं, और इसको आगे भी हम लो जो है करते रहेंगे